जी सर, ये जो संडे, सैटरडे और संडे को लॉकडाउन होता था, ये हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर?
और जिस प्रकार से आर्थिक गतिविधियां जम्मू शहर के अंदर एकदम बंद थी, अगर हम दुकानदारों को देखें तो आज जिस प्रकार उनके ऊपर कर्जे की मार है, जिस प्रकार बैंक की लिमिट्स और कमेटियों की मार है, आज वो घबरा चुके हैं, उनका परिवार चरमरा गए हैं। इस हालात में अगर ये डिसीज़न लिया गया कि सैटरडे और को भी शॉप्स खुलेंगी तो ये अच्छी बात है। पर मैं साथ साथ ये भी कहना चाहता हूँ, जिस प्रकार से जम्मू शहर के अंदर आज कोविड के जो टेस्ट किए जा रहे हैं, 20 से 25% लोग कोविड की मार से इस वक्त पीड़ित हैं, तो हमें डिस्टेंस भी बनाना है, हमें अपने घर की रोजी रोटी भी चलानी है और उसके साथ साथ हमें अपने प्राणों की रक्षा भी करनी है। कोई भी ग्राहक आता है, उसको किस प्रकार से दुकान के अंदर डिस्टेंस बना के उसको एंटरटेन किया जाए, इस बात का भी दुकानदार ने ध्यान रखना है। दुकानदार ही परिवार में ऐसा व्यक्ति होता है जो पूरे परिवार को चलाता है। अगर उसको कुछ हो गया तो मेरे को लगता है कि पूरा परिवार ही गिर जाता है। इसलिए अच्छा फैसला है, बढ़िया फैसला है, पर साथ साथ में हमें जो एडवाइजरी जारी होती है, जो नियम कानून बनते हैं सरकार की तरफ से, उसका भी ध्यान रखते हुए हमने आर्थिक मंदी जो चल रही है जम्मू के अंदर, उसको हराना है।